हेलो दोस्तों, Gaming Zone में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम तीन गेम ट्राई करेंगे Realme GT2 के साथ। पहली गेम है WITCHER 3, दूसरी गेम है Sniper Elite 4 and DarkSider 3 game को हम ट्राई करने वाले हैं इस वीडियो में। पहले विचर को ट्राई करते हैं। विचर देखो इसके साथ क्या प्रॉब्लम आती है। कुछ डिवाइस के साथ ये गेम चल जाती है, मैंने देखा है यूट्यूब पर कुछ वीडियोज़ हैं। मे बी वो device twelve G B RAM variant है, पर एट जी बी रैम वेरिएंट में नहीं चल रही है। इसमें आप देख सकते हो जो भी डिवाइस की मैक्स कैपेसिटी बची है रैम की वो पूरी यूज हो जाती है एंड उसके बाद जो है क्रैश हो जाता है ये लोडिंग में ही। सो ये गेम प्लेबल नहीं है इस डिवाइस के साथ। Realme GT Neo 2 के साथ भी मैंने ट्राई किया, सेम इशू उसके साथ था। मल्टीपल सेटिंग्स वगैरह मैंने सब कुछ ट्राई करके देख लिया है एंड इशू सेम रहता है। यहाँ पर देखो ये फिर से अटक जाएगा या फिर क्रैश हो जाएगा। अब ट्राई करते हैं SNIPER ELITE 4 गेम को। ये game Realme X7 Max में कभी मैंने ट्राई करी थी तो सिमिलर इशू उसके साथ होता था। गेम जैसे ही लोडिंग के बाद आगे चलती है, एक क्लिप चलती है, उसके बाद गेम स्टार्ट होती है। तो इसमें क्या होता है कि वो क्लिप जैसे ही ख़त्म होती है या फिर आप स्किप करने की कोशिश करते हो तो गेम क्रैश हो जाती है। सेम Realme X7 Max में होता था, पर उसमें जी टी मोड को अनेबल डिसेबल करके गेम जो है चल जाती थी। इस डिवाइस के साथ नहीं चल रही है। जैसे यहाँ पर इस गेम की क्लिप आ गई है, ये क्लिप अगर मैं स्किप कर दूँगा तो भी गेम क्रैश हो जाएगी। तो मैंने डिसाइड किया कि इस क्लिप को चलने देता हूँ, तो मैंने स्किप नहीं किया इस क्लिप को, तब भी सेम रिजल्ट रहा। क्लिप जब भी ख़त्म होती है, ख़त्म होते ही क्रैश हो जाता है गेम एंड गेम आगे नहीं बढ़ रही है। मल्टीपल सेटिंग्स के साथ इसको भी ट्राई किया है एंड इसमें ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है फ़िलहाल। फ्यूचर ऑप्टिमाइजेशन में ये फिक्स हो जाएगा, तब आप इस गेम को खेल सकते हो। यहाँ पर इस लोकेशन पर अभी गेम स्टार्ट होना चाहिए, पर ये देखो लोडिंग चल रही है एंड ये गेम सीधा अब क्रैश हो जाएगी। ये हो गया, स्मार्टफोन हैंग हो गया है एंड अब ये क्रैश हो जाएगा। ये हो गया जैसे। अब ट्राई करते हैं DarkSiderS 3 गेम को। इस गेम में काफ़ी ज़्यादा ग्राफिक ग्लिच आती है। ग्राफिक ग्लिच का सॉल्यूशन मेरे पास है। इसमें जो ये डॉक मोड है इसको अनेबल एंड फिर डिसेबल कर दोगे तो ग्राफिक ग्लिच जो है फिक्स हो जाती है काफ़ी हद तक। मेरे ख्याल से एकदम ही फिक्स हो जाती है। देखो जैसे मैं करके दिखाता हूँ, एक बार हैंग हो जाता है डॉक मोड ऑन करने के बाद, ऑफ करते ही फिर से नॉर्मल हो जाता है। यहाँ पर आप एफ पी एस देख सकते हो, 5 या 6 एफ पी एस मेरे ख्याल से यहाँ पर है, 4 एफ पी एस, छः एफ पी एस, बहुत ही कम एफ पी एस पर गेम चल रही है। Realme GT Neo 2 के साथ जब मैंने इस गेम को ट्राई किया था तो उसमें 11-12 एफ पी एस आती थी एंड कुछ लोकेशन पर 5-6 उसमें भी ऐसा ही रहता था। Realme GT 2 के साथ हम आगे इस गेम को अगर ट्राई करेंगे तो 1 या 2 एफ पी एस पर ही ये गेम चलने वाली है एंड ये प्लेबल कंडीशन नहीं है फ़िलहाल, ये किसी भी डिवाइस के साथ प्लेबल नहीं है क्योंकि Emulator इस गेम के लिए ठीक से ऑप्टिमाइज़ नहीं है। जब ऑप्टिमाइज़ हो जाएगा तब इस गेम को ट्राई करने का फ़ायदा है, फ़िलहाल कोई फ़ायदा नहीं है। ये गेम काफ़ी अच्छी है, तकरीबन 80% मैंने इसकी स्टोरी कंप्लीट कर रखी है पीसी में उसके आगे कभी टाइम नहीं मिला था, तो इसलिए मैंने डिलीट ही कर दिया था ये गेम, मतलब बोर करने लग गया था, क्योंकि इसका पहला पार्ट मेरे को बहुत ही बढ़िया लगता था एंड सेकंड पार्ट मेरे को ठीक ठाक ही लगा। थर्ड पार्ट में काफ़ी चीज़ें बदल गई, तो मेरा इंटरेस्ट नहीं बना था इस गेम में। आज इस वीडियो में इतना ही है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर ज़रूर करें।